हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है the angles of a triangle are in the ratio two ratio three ratio four, find out the angles. भाई एक एक triangle के जो एंगल्स हैं वो कितने में हमें रेशियो में दे रखा। सबसे पहले हम triangle क्या होता है, जिस, जिसकी हमारी थ्री साइड होती है। ये हमारे एक triangle है, इसकी थ्री साइड, जिसकी भी फिगर की थ्री साइड होगी वो हमारा क्या होगा, triangle होगा। ठीक है, अब इनका हमें जो एंगल दे रखे हो किसमें दे रखे हैं, रेशियो में दे रखा है। भाई ये एक एंगल ये है, एक ये है, एक ये है, ये हमें रेशियो में दे रखे। अब पहले तो समझना पड़ेगा कि जो triangle के एंगलों का सम होता है वो प्रॉपर्टी के अनुसार कितना होता है, 180 होता। तो सबसे पहले तो sum of angles of a triangle equal to कितना हो जाएगा, 180। ठीक है, तीनों एंगलों का जो सम होता है वो कितना होता है, 180 होता है। अब हमें रेशियो में दे रखा तीनों, तो let, let the angles of a triangle कितना होगा, टू एक्स जब भी रेशियो में होगा, two x, three x and four x. अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन तो क्या हो जाएगा, इनका सम, इनका सम कितना हो जाएगा, two x plus three x plus four x, इनका जो सम होगा कितना होगा, 180 होगा। अब देखो थ्री और टू कितना होता, फाइव होता और फोर नाइन, तो ये हो जाएगा नाइन एक्स इक्वल टू कितना, one eighty. X equal to one eighty, ये डिवाइड में आ जाएगा नाइन, नीचे नाइन टू जा एटीन और ये जीरो। इट मीन एक्स हमारा कितना आया, ट्वेंटी आ गया। अब हमारे रेशियो में पहला रेशियो हमारा क्या है, टू एक्स है, कितना है, टू एक्स है, तो टू एक्स हमारा कितना आएगा, ट्वेंटी, तो पहला एंगल कितने होगा हमारा, फोर्टी का होगा। दूसरा हमारा कितना है, three x, it mean three into twenty कितने का हो जाएगा, सिक्सटी का हो जाएगा। और तीसरा जो हमारा है फोर एक्स है, फोर इंटू ट्वेंटी कितना हो जाएगा, एट्टी हो जाएगा। अब इन, इनका सम करेंगे हम, कितना हो जाएगा हमारा, वन एट्टी। तो ये हमारे एंगल्स हैं। ओके।